आज की रेसिपी मैं उन बच्चियों के लिए बनाना चाहती हूँ जो बच्चियाँ बाहर रहती है हस्बैंड के साथ या अकेले और सुबह सुबह बहुत जल्दी में उसे टिफ़िन भी बनानी रहती है, कुछ नाश्ता भी बनानी रहती है। तो सबसे पहले हमने भिंडी को धो के कट करके रख लिया। अभी हम प्याज भी काट के रख लेंगे, कुछ मसाले। अगर इन मसालों को हम रेडी करके रख लेंगे डब्बे में तो सभी सब्जियों में आराम से हम ये मसाला यूज़ कर सकते हैं और काफ़ी काम में हमारी मदद हो सकती है। इस तरीके से मसाले को भून के पाउडर बना के अगर आप रख लीजिएगा तो आप महीनों तक ये मसाला से सब्ज़ी बना सकते हैं। तो मसाला पीसने का कोई झंझट नहीं रहेगी। तो मैंने इस तरीके से पाउडर बनाया। अभी हम टमाटर को भी काट के रख लेंगे। मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को पहले तैयार कर लिया है, जैसे मसाले, सब्ज़ी, टमाटर, प्याज, सभी चीज़ों को तैयार कर ली थी। तब मैं गैस जलाऊँगी, कढ़ाई चढ़ाऊँगी और पहले मैं भिंडी को फ्राई करूँगी। तो भिंडी को फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पे तीन चम्मच तेल लिया, थोड़ी सी सरसों, हरी मिर्च डाल दिए थे। उसके बाद भिंडी को डाल देंगे और थोड़ी ढक के इसे फ्राई करेंगे। थोड़ी देर भून जाएगी तब इसमें हम हल्दी नमक डालेंगे, क्योंकि भिंडी को थोड़ी जल्दी हल्दी नमक डालने से भिंडी में चिपचिपी सी हो जाती है। अभी हल्दी नमक डालने के बाद इसे हम भून लेंगे, उसके बाद इसमें प्याज डालेंगे और जो हमने पाउडर मसाला बनाया भर के एक चम्मच डालेंगे और थोड़ी कश्मीरी मिर्च डालेंगे। इस मसाले में हमने सूखी मिर्च का भी यूज़ किया था, तो आप तीखा अपने अनुसार कर सकते हैं। अब इसे ढक देंगे, फिर हम टमाटर डालेंगे, फिर हम ढक के इसे भुनेंगे। बहुत अच्छे से टमाटर गल जाएगी और हमारी भिंडी एकदम तैयार हो चुकी है। जिस तरीके भिंडी को बहुत हम ज़्यादा नहीं भूनते हैं, भिंडी को हल्का सा इस तरह भुना हुआ ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैंने ये सूखी सब्ज़ी भिंडी की बना ली थी। अभी हम रायता बनाएँगे, दही लिए हैं। अभी मैं प्याज और टमाटर की रायता बना रही हूँ, क्योंकि अभी गर्मियों का सीज़न है तो प्याज की रायता खाना बहुत ज़रूरी होता है। गर्मी में प्याज बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो मैंने इसमें टमाटर डाल दी। आप चाहे तो खीरा की रायता इसी तरीके से बना सकते हैं, गाजर की रायता बना सकती है, बूंदी की रायता भी बना सकती है। रोटियाँ बनाने में हमारी बच्चियों को बहुत ही मेहनत लगती है। बच्चियों का रोटी गोल नहीं बनता, उससे भी वो टेंशन में रहते तो आपका कोई ज़रूरत नहीं कि गोल रोटी होना ज़रूरी है, क्योंकि रोटी बनाते बनाते खुद ब खुद गोल बन जाती है। तो रोटी को आप किसी भी तरीके बेले, किसी ढक्कन की सहायता से आप काट के इस तरीके से रोटी बना सकती है। रोटी पकी हुई होनी ज़्यादा ज़रूरी है। तो अभी हम पराठे बना रहे दो रोटी को मैंने चिपका दिया, बीच में फिर तेल लगा लिया था, उसे हमने फोल्ड कर दिया थोड़ी बेल के। फिर फोल्ड करने के बाद बीच से कट लगा दी, ताकि जो बच्चे पराठा नहीं बना पाती ना, उनको पराठे का सेप देने में ईजी हो। बस इसे पराठा तरीके से बेल लेंगे। और हमने तवा भी गर्म कर लिया। तो तवा में अभी हम इस, इन पराठों को डालेंगे और ये बहुत ही अच्छी फोर लेयर वाली पराठा बन के तैयार है। जो पराठा हम मोड़ नहीं पाते हैं, उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और ये पराठा हमने सेक लिया है, चारों तरफ़ से तेल देंगे और बहुत ही अच्छे से इसे लाल होने तक पकाएँगे और बहुत ही अच्छी पराठा बन के तैयार है। तो मैं उन बच्चियों के लिए ये सब बना रही हूँ जो बच्चियाँ से रोटी नहीं बन पाती, पराठा नहीं बन पाती, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। रोटी पराठा हमेशा पका हुआ होना ज़रूरी है। तो अगर टेढ़ा है, गोल नहीं बनती, इससे कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
खाना को प्यार से बनाने से किसी भी तरीके से खाना अच्छा ही लगता है, चाहे रोटी गोल हो या टेढ़ा हो या लंबा हो। आप इस तरीके से पराठा और ढक्कन को काट के रोटी, अगर अच्छी गोल रोटी आपको दिखाना है तो आप काट के बना सकते हैं। मैंने ये आज उन बच्चियों के लिए ये रेसिपी तैयार की है। आप इसे खाना में भी यूज़ करते हैं और अपने हस्बैंड को टिफ़िन में भी भर के दे सकती हैं। तो ये बहुत ही हेल्दी और बहुत ही कम तेल मसालों से हमने ये तैयार किया। पराठे, रायता, चटनी, गुड़ आम गुड़ आम जो कि अभी सीज़न में चल रहा है और भिंडी की सूखी प्याज वाली सब्ज़ी। तो आप इसे बना के टिफ़िन में भी भर के हस्बैंड को दे सकते हैं, खुद भी लेके जा सकते हैं। बहुत ही अच्छी है। Thank you.